Hey guys, I am Shraddha Singh and welcome in my recipe channel. और आज मैं बनाने वाली हूँ आम का मुरब्बा, यानी Kacche aam ka murabba मैं बनाने वाली हूँ। अब मैं इसको दो ट्रिक से आपको बताऊंगी। आप चाहें तो एक मुरब्बा टेक्सचर में ही रख सकते हैं और चाहें तो थोड़ा और पका के इसको एक जैम लाइक टेक्सचर दे सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं इसे फटाफट से कैसे बनाना है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया सरसों का तेल, और मैं हमेशा बोलती हूँ कि कोई भी खाना बनाए उसमें अच्छा फ्लेवर लाना है तो सरसों का तेल यूज़ करें। और इसमें मैंने डाला, जब तेल थोड़ा गर्म हो गया तो तड़के के लिए जीरा। जीरा जब चटकना स्टार्ट हो जाए देन मैंने यहाँ पे डाल रही हूँ ग्रीन चिली, बिकॉज़ क्यों मेरे पास आ, लाल सूखी मिर्चें नहीं है। अगर आपके पास हो तो आप ड्राई रेड चिली साबुत डाल सकते हैं, वो सौंधापन सा टेस्ट और अच्छा आता है। तो तीखेपन के लिए मैंने हरी मिर्ची डाली थी। ये है हमारा कच्चा आम, जिसे अच्छे से वॉश करके, छिल के अच्छे से वॉश करके डाइस्ड यानी छोटे थोड़े बड़े बड़े क्यूब्स में कट कर लिए हैं। सीड इसके निकाल दिए हैं, ऑब्वियसली निकाल देना है। तो इसको अब हम करेंगे क्या, तड़के में डाल के मिक्स कर लेंगे पहले अच्छे से, और इसके बाद इसमें हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करके इसको ढक के पकाएंगे ताकि ये पक जाए और एक जो मुरब्बा में जो सॉफ्टनेस होती है अच्छी सी, वो इस आम में आ जाए। तो पहले हमें अच्छे से तड़के के साथ मिक्स कर लेना है। इस टाइम पे मैंने फ्लेम को अपने मीडियम लो पे सेट कर लिया, बहुत हाई फ्लेम नहीं रखा है ताकि ये अच्छे से अंदर तक बढ़िया से पक जाए। तो ये देखिए, इसे बनाना बहुत आसान है एंड बिलीव मी, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, आप अपने लंच डिनर में सर्व कर सकते हैं साथ में, बहुत ही टेस्टी लगता है। एंड अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो छोटे चम्मच नमक। इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। एंड क्योंकि आ, ये जो मुरब्बा है आप इसको बहुत टाइम तक चला सकते हैं, लाइक आप इसको एक से दो से तीन हफ्ते आराम से फ्रिज में रख के चला सकते हैं। तो सब कुछ मिक्स करने के बाद मैंने ढक दिया था, करीबन डेढ़ मिनट के लिए ढका था लो फ्लेम पे। अब मैंने ढक्कन हटाया है तो आम जो है थोड़ा थोड़ा पकना स्टार्ट हो गया, थोड़ा सॉफ्ट होना स्टार्ट हो गया है। तो इसको एक बार मैं अगेन मिक्स कर दूंगी और इसके बाद अब हम डालेंगे कुछ और इंग्रेडिएंट्स अपने, लाइक हम इसको टेस्ट में सौंधापन लाने के लिए डाल रहे हैं भुना हुआ धनिया पाउडर। साथ में हम डालेंगे इसमें भुना हुआ है ये भी सौंफ का पाउडर है। आप चाहें तो थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। बट क्योंकि मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है इसलिए मैंने तड़के में साबुत जीरा डाला था तड़के के लिए। अगर आपके पास हो तो आप जीरा हटा के भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए, सब कुछ अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं जैगरी यानी गुड़। तीन बड़े चम्मच हैं जिसको मैंने अच्छे से क्रम्बल कर लिया छोटे छोटे पीसेस में।
एंड इसके बाद अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि गुड़ को मेल्ट होने में आसानी हो जाए और नीचे से ये पकड़े नहीं। तो सब कुछ अच्छे से अब हम मिक्स कर देंगे। तो बस इतने से इंग्रेडिएंट्स इसमें पड़ने थे और कुछ नहीं। तो आपने देखा कितने कम सामान में इतना टेस्टी आइटम रेडी होता है कच्चे आम का। और अभी तो आम के सीज़न भी है तो आप डेफिनेटली इसे बना सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। और मेरी गारंटी है बनने के बाद हर कोई आपकी तारीफ़ ही करेगा। तो ये देखिए जैसे जैसे पानी मैंने डाला था, जैगरी मेल्ट हो रही है, वैसे वैसे एकदम बढ़िया से बॉयल आ रहा है। जैगरी इस टाइम पे टोटल मेल्ट हो चुकी है और आप देख सकते हैं थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ चुकी है लिक्विड की, तो जैगरी मेल्ट होने की वजह से ऐसा हो रहा है। तो अब हम इसमें कुछ और नहीं ऐड करेंगे, बस इसको पकाएंगे थोड़ा सा और हम गाढ़ा कर लेंगे। तो ये देखिए, ये स्टेज पे आप चाहें तो फ्लेम बंद करके इसे सर्व कर सकते हैं। ये मुरब्बा लाइक आ गया है टेक्सचर, बट अगर आप इसे थोड़ा सा और पका लेंगे तो ये एकदम बढ़िया सॉफ्ट सा हो जाएगा, सब कुछ एकदम आपस में मिक्स होके ये जैम लाइक टेक्सचर हो जाएगा, थोड़ा थिक ज़्यादा हो जाता है। तो आपको जैसा पसंद हो, अगर मुरब्बा थोड़ा, क्योंकि मुरब्बा उतना थिक नहीं होता है जैम लाइक, तो आप अभी बंद कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा और पका लिया था और मेरा जो आम का मुरब्बा है वो रेडी है और मैं इसे सर्व करूँगी। गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो देन प्लीज़ जितना हो सके वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि ऐसे ही delicious yummy and easy recipes आपको मिलते रहें। Thank you.